दोस्तों, आज कुछ खास लेका आया हूँ आपके लिए, सिर्फ पांच मिनिट रोजाना करोगे और आपको उस लेबल का एनरजी मिलेगे आप सोच नहीं सकते आपकी रोग प्रतिरोग ख्यमता जितनी है उससे कम से कम तीन से चार गुना बढ़ जाएगे बहुत ही सिंपल टेक्निक्स हैं, काफी सारे लोगों को परसनल लेबल पर जो लोग मेरे से मिलते हैं उनको बताया हूँ और लोग करते हैं, सबको फायदा होता है हमारी जो हाथ है ना, कई बार हमारी आदत है, हम लोग ऐसे भी मुठी-मुठी करते हैं मगर हमें यह पता नहीं है, कि यह मुठी जब बंध होती है और खुलती है, तो हमारे सरीर के अंदर क्या होता है यह मुठी जब बंध होती है और खुलती है, तो किस लेवल का चेंजेस हमारे सरीर में होता है, किस तरह का केमिकल रियक्शन हमारे अंदर होता है कौन से हर्मोन हमारी अच्छी सिक्रेशन होती है और कौन सा बुरा चीज हमारा कम हो जाता है चाहे हो डिप्रेशन हो, आइंजाइटी हो, स्ट्रेस हो एक साधार जिबाद है हम लोग ऐसे ही बैठ के भी कई लोगों के आदत है ऐसे मुठी-मुठी करते रहेते कभी हाथ अकडने जैसे लगता है, कभी कुछ लगता है, हम लोग ऐसे मुठी-मुठी करते हो और खोलते है तो दोस्तो बहुत सिंपल तरीका है यह, जब आप मुठी-मुठी-मुठी-मुठी श्यव बन पर रहे इस dares, नगने आप देख लो पहले अपनी index finger को यह index finger जहां touch होती है उसको adrenal gland कहा जाता है, जो खास करके हमारा blood circulation, blood pressure को control करता है Middle finger जहां हमारी touch होती है, राइट हैंड की बात ही बता रहा हूँ, तो वो सीधे kidney के reflection area को touch करता है Ring finger हमारी जहां touch होती है, वो सीधे pancreas के reflection area को touch होता है उसका जहां nerve end है, उसको touch करता है And little finger जहां touch होती है, वो आपका liver कहलाता है Right side और left side में सिर्फ एक ही चीज़ का अंतर है, वो right में है आपका liver, left में है आपका heart Left का little finger जहां पे touch होती है, that is equal to the heart यानि अगर हमने इस तरीके से मुठी बंद करते हैं और खोलते हैं तो हमारा index finger touch कर गया आपका adrenal gland Middle finger जहां touch हो गया वो आपका kidney हो गया And ring finger जहां touch हो गयी वो आपकी pancreas हो गया And little finger जहां touch हो गयी वो आपका liver हो गया इधर उसी तरीके से यह adrenal gland जहांने BP point हो गया इधर आपका kidney point हो गया यह आपका pancreas जहांने diabetes के लिए हो गया और यह आपका little finger जहां touch हो heart का हो गया अब सवाल यह है कि हम इसका प्रयोग कैसे करें थेराबिटी के लिए अपने लिए सिर्फ 5 minute आप किसी भी जगा पर बैठ लीजे चाहे chair में हो बेड पे हो या फिर आसन डाल के नीचे बैठ ले जहां आप comfortable हो जिस हालत में भी आप हो फिर से इस तरीके से मुठी बन करनी है और खोलनी यान आप के मुठी के अंदर आपका अच्छा स्वास्तिय चुपा हुआ है बस दबाोगे वो निकल आएगा आपकी energy आपके मुठी में बंद है आपका बिमारी को दूर करने की ख्यमता मुठी के अंदर बंद है बस tight करें और फिर हो खुल के बहार आएगा आपकी beauty आपके मुठी के अंदर है tight करें दो second रोकिए फिर इसको खुलिए याने जैसे खोलोगे आपके अंदर खुद को फील होगा कि एनरजी बढ़िया जबरदस्त आ रहा है मैं थोड़ा इसको योगा और एकिप्रेशर का दोनों को मिला के तयार किया हूँ कि आप जब भी मुठी बंद करते हो एक्स्ट्रा एक बार को उसमें जोड़ा गया है कि आप सास जरूर लो और जब मुठी खोलते हो तो सास बाहर निकालो इस तरीके से याने सास लिए मुठी बंद किये सास छोड़े मुठी खोल दिये दोस्तों पांच मिनिट आप इस तरीके से करना है और आप देखोगे डे बाई डे आपके अंदर चंजेस आते जाएगा जिसको ब्लड पेशर है जिसको किड्नी का प्रावलेम है जिसको आपका डाइवेटिस है जिसको लिवर में को प्रावलेम है जिसको heart में problem है उनके लिए तो ये पुरा राम बान है जिनको नहीं है उनको जिन्दे की भरी बिमारी कभी होगा नहीं अगर आपका heart, liver और आपका kidney, adrenal gland, pancreas ये सब बढ़िया रहा तो आप और क्या चाहिए जीवन में तो बहुत ही छोटा बात थी मगर इसकी result जो है बहुत करता हूँ आप इसको अमल में लाओगे, daily regular practice करोगे, इसका फाइदा आपको जरूर होगा और इस बात को गांड बना लीजिए, फाइदा होना तै है, thank you very much